हेलो गाइस, मैं rachna satoriya अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। और आज से हो रहे नवरात्रा स्टार्ट, तो हैप्पी नवरात्रि टू ऑल, जय माता दी। तो आज मैं बना रही हूँ ब्लॉग अपनी कलश स्थापना का, तो आप मेरे साथ बने रहिए और देखते रहिए कैसे हम कलश स्थापित करते हैं।
तो सबसे पहले एक चौकी लेंगे और उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछाएंगे। आप चाहे तो मार्केट से भी लेके आ सकते हैं। और उसके ऊपर हम अपनी माता रानी की फ़ोटो रखेंगे। माता रानी को चुनरी उड़ाएंगे। और ये मेरे पास दूसरी माता रानी की फ़ोटो है, इसमें गणेश जी भी है और गणेश जी को हमेशा माता रानी के बाई साइड रखेंगे। अब हमें अपना कलश लेंगे और कलश के ऊपर ये नाल का धागा बांधेंगे। धागा बांधने के बाद हम एक मुट्ठी चावल लेंगे और जहाँ पे हम कलश स्थापित करेंगे वहाँ पे इन चावल को रखेंगे और ये मंत्र बोलेंगे, ओम भूर्सी भूमिरस्य दितिरषि विश्वधाया विश्वस्य भुवनस्य धत्री पृथ्वी यच पृथ्वी द्रग्वंग है पृथ्वी माही ग्वंगसी। और इस तरीके से मंत्र उच्चारण करते हुए हम इन चावल को रखेंगे। और अब हम अपना कलश लेंगे, कलश पर स्वास्तिक बनाएंगे जिसको हम साथियां भी बोलते हैं, इस तरीके से। और इस पे पांच टीके लगाएंगे हम। और इस कलश को चावल के ऊपर स्थापित कर देंगे। कलश के अंदर पानी डालेंगे। अब कलश में हम एक सुपारी, दो इलायची, दो लौंग हम इसके अंदर डालेंगे। और हम कलश के अंदर गंगा जल डालेंगे और ये मंत्र बोलेंगे, ओम वरुणाय नमः, ओम वरुणाय नमः, ओम वरुणाय नमः, ओम वरुणाय नमः, ओम वरुणाय नमः। अब हम इसमें चावल डालेंगे कलश में और मिश्री डालेंगे कलश के अंदर।
अब हम अपना नारियल लेंगे और नारियल के ऊपर ये माता रानी की रेड चुनरी लपेटेंगे और ये मंत्र बोलेंगे, ओम भूर्भुवस्व भो वरुणा इहा गच्छ इहि तेष्ट स्थाय प्यामी पूजयामी। और ये नाल का धागा हम इसके ऊपर ऐसे ही रखेंगे, बा, बांधेंगे नहीं हम नाल के धागे को। और ये हम कलश के अंदर पांच पत्ते ले रहे हैं अशोका के, आप आम के पत्ते भी ले सकते हैं। और इसके ऊपर हम अपना नारियल रख देंगे इस तरीके से। इस तरीके से हम अपनी कलश के ऊपर नारियल रख देंगे। ये देखिए। अब हम पुष्प अर्पित करेंगे और ये मंत्र बोलेंगे, ओम अपाम्पते वरुणाय नमः, ओम अपाम्पते वरुणाय नमः। अब हम नवरात्रि में जो उगाएंगे ये इस मिट्टी के अंदर जो डाल देते हैं और अच्छे से इनको मिला देंगे। अगर आपको लगे इसमें पानी डालने की आवश्यकता है तो आप पानी डाल लीजिए, अदरवाइज अभी गिल्ली मिट्टी भी हो रखी है, बारिश हुई है अभी। इस तरीके से हम जो को उगा लेंगे। इसके ऊपर अभी हम तिलक करेंगे। अभी हम अपनी जोत लेंगे, आप पीतल की ले सकते हो। ये मैंने यहाँ पे मिट्टी की दिया लिया है। और अभी हम बात बनाकर इसके अंदर डालेंगे। हम जोत कर लेंगे। और तिलक लगाएंगे सभी को। कृतेन अनेन पूजनेन कलशे वरुणा धावा हितेयुता प्रियंता न मम। इस तरीके से हम टीका लगाते हुए ये मंत्र उच्चारण करेंगे। अब हम धूप लगाएंगे इस तरीके से और इसके अंदर दो इलायची, एक लौंग, एक मखाना और आप एक पतासा डाल सकते हो। यहाँ पे मैं मिश्री के दाने लूँगी। घी का भोग लगा सकते हो आप यहाँ पे। और ये हम धूप बत्ती लगाएंगे।
ये मैंने माता रानी का श्रृंगार का सामान लिया है। अभी वीरा को टीका कर रही हूँ मैं और अभी रावी को, जो कि मेरे कैमरे के पीछे हैं। अभी वीरा को प्रसाद दिया है, रावी का प्रसाद। ये हमारी माता रानी की कलश स्थापना हो गई है और इसके बाद हम एक मंत्र बोलेंगे, ओम हे ह्वी कली चामुंडाय विचे, ओम शैलपुत्री देव्यै नमः, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कृपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा दात्री स्वा नमस्तुते, नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। हम हाथ जोड़कर माता रानी से विनती करेंगे और क्षमा याचना करेंगे।